हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज है ट्यूसडे और छुट्टी है स्कूल में, जून मून दोनों का ही छुट्टी है और हस्बैंड का भी छुट्टी है। तो छुट्टी मतलब स्पेशल लंच, स्पेशल ब्रेकफास्ट। तो चलिए आज मैं क्या बनाती हूँ और क्या नया कुछ करती हूँ आपके साथ शेयर करती हूँ। आप वीडियो के एंड तक बने रहिए। आज ना सुबह सुबह सबको मालपुआ खाने का मन है और ये मालपुआ मैं मैदा से नहीं आटा से बनाऊंगी। तो इसके लिए मैंने दो कप ले लिया है गेहूं का आटा और हाफ कप मैंने ले लिया है चीनी और एक चम्मच सौंफ। और ये देखिए, ये जो नारियल है ना, मैं इस तरह से रखती हूँ, मतलब स्टोर करने से ना, मतलब बहुत दिन रखने से मैं डीप फ्रीज में रख देती हूँ, ये एकदम सूख जाता है। इसको हिंदी में गड़ी कहते हैं और ड्राई कोकोनट भी कहते हैं इसको। और ये मालपुआ में देने में बहुत अच्छा लगता है। ऐसे बाज़ार में तो मिल जाता है, लेकिन आप घर में भी इस तरह से बना के रख सकते हैं। तो वो मैंने दे दिया है। और इसके साथ बस थोड़ा सा क्वांटिटी में बचा था ताल का जो पल्प है, ये थोड़ा सा बचा था, उसको भी मैंने दे दिया है। और एक कप मैं ले लूँगी मिल्क और इसको सब एक साथ मैं मिक्स कर लूँगी। और इसका ना कंसिस्टेंसी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा सा और मिल्क ऐड किया है। तो आप मिल्क ऐड करें, पानी ज़रा भी मत दीजिए, क्योंकि मालपुआ में पानी नहीं जाता है, उसके बदले मिल्क जाता है। और इसके बाद मैं ले लूँगी हाफ कप सूजी, और सूजी से बहुत ही अच्छा एक क्रिस्पी एक फ्लेवर आता है। और मैं दो इलायची को इस तरह से मैं तोड़ के दे दूँगी, मैं साबुत दे दूँगी, पूरा दे दूँगी तोड़ के। और मुझे इस तरह से इलायची का फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है। और कुछ मैं दे दूँगी किशमिश और कुछ दे दूँगी काजू, इसको मैंने तोड़ लिया है। तो बस अब मैं इसको ढक के रख दूँगी कुछ देर के लिए, थोड़ी देर जो सूजी है ये फूल जाए अच्छी तरह से। तो आफ्टर वन आवर जो कंसिस्टेंसी है ये अच्छी तरह से हो गया है। अगर फिर भी आपको लगे कि ठीक है तो आप मिल्क दे के आप इसको थोड़ा सा पतला कर सकते हैं। अब मैं इसको मालपुआ के शेप में मैं एकदम खौलते हुए तेल में मैं दे दूँगी। तेल बहुत ही ज़्यादा गर्म होना होगा तभी जाके मालपुआ अच्छी तरह से बनेगा। देखिए किस तरह से फूल गया है ना, मतलब तेल में देने के बाद जितना देर तक ये मैरिनेट होगा ना, जो ये बैटर है ये उतना ही फ्लफी बनेगा मालपुआ। तो देखिए मैं एक आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से मैंने और एक बना लिया है। तो बस रेडी है सुबह सुबह गर्मा गर्म आटे का मालपुआ। और यही हम लोगों का आज ब्रेकफास्ट है, आज इसी से हम लोग ब्रेकफास्ट कंप्लीट करेंगे। मैं ना बहुत दिन से सोच रही थी कि जो बर्नर का जो रिंग है ना, ये बहुत ज़्यादा कार्बन इसमें आ गया है, तो इसको मैं आज धो लूँगी, वॉश कर लूँगी। तो उसके लिए मैंने ले लिया है गर्म पानी और मैंने दो बर्नर को दे दिया है। और इसके ऊपर मैं दे दूँगी एक चम्मच ब्लीचिंग पाउडर और थोड़ी देर मैं इसको फूलने के लिए छोड़ दूँगी।
और लंच बनाने से पहले ना मैं सोच रही हूँ कि इसको अच्छी तरह से आज वॉश कर लूँ, क्योंकि बीच बीच में इसको अगर वॉश करें ना तो ये जो होल होता है ना बीच में, ये अच्छी तरह से क्लीन हो जाता है। तो देखिए कुछ देर मैंने फूलने के लिए छोड़ दिया था और जो इनवैलिड ब्रश है इससे मैं अच्छी तरह से रब कर दूँगी, देखिए अंदर और बाहर। देखिए बस थोड़ा सा घिसने से ही कितना सारा कार्बन निकल के आया है। ये जो ब्लैक ब्लैक देख रहे हैं ना, यही है कार्बन, तो इससे ये ब्लॉकेज क्रिएट हो जाता है। दोनों को मैंने अच्छी तरह से घिस लिया है और फिर से मैं इसको दे दूँगी वही गर्म पानी में फूलने के लिए और कुछ देर मैं ऐसे ही छोड़ दूँगी इसको। इसके बाद देखिए मैंने फिर से इसको निकाल के इस तरह से मैंने घिस लिया था और ऐसे नॉर्मल साफ पानी से मैंने इसको धो लिया है। और ये जो केचप का जो सैसे आता है ना, जो ऑनलाइन जो फूड डिलीवरी हम लोग घर में करते हैं, तो ये सब सैसे ऐसे ही फ्री में आता है। तो मैं ना इसको ये सब फेंकती नहीं हूँ, मैं ये सब काम में ये सब लगा लेती हूँ और मैं इसको बर्नर के ऊपर दे दूँगी। और टोमेटो केचप और ये सब इमली में ना जो एसिड रहता है, ये कोई भी स्टेन रिमूव करने के लिए बहुत ही मतलब हेल्पफुल होता है, आप यूज़ करके देख सकते हैं। तो इसको फेंकने के बजाय आप ये सब काम में आप इसको लगा सकते हैं। तो बस मैंने इसको ऊपर से दे दिया है और थोड़ी देर मैं भीगने के लिए छोड़ दूँगी। तो आफ्टर हाफ एन आवर देखिए मैं फिर से वही ब्रश से मैं इसको घिस लूँगी और जो भी एक्स्ट्रा जो भी स्टेन है ना, ये अच्छी तरह से निकल के आ जाएगा, जो एक्स्ट्रा कार्बन है ये भी निकल के आ जाएगा। तो देखिए आप खुद ही देख सकते हैं इसका कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो बस अब मैं इसको अच्छी तरह से मैंने पानी में धो लिया है और देखिए आप खुद ही देख सकते हैं जो होल वाला एरिया है ये एकदम पूरी तरह से क्लीन हो गया है। तो अब कोई भी ब्लॉकेज नहीं है, अब आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। और आप इस तरह से ना जो गैस का जो बर्नर है आप इसको इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। और देखिए वही जो ब्रश है ना, इसको भी मैं थोड़ा सा अंदर से जो थोड़ा सा कार्बन जैसा लग रहा है इसको भी मैं इस तरह से घिस लूँगी और जो एक्स्ट्रा जो कार्बन है ये भी निकल के आ जाएगा। और थोड़ा सा फूंक मारने से ना जो एक्स्ट्रा कार्बन है वो निकल के आ जाता है। तो बस अब मैं इसको सेट कर लूँगी। और मंथ में एक बार आप ज़रूर इस तरह से क्लीन करिए, सेफ्टी पर्पस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़ है। तो बस मेरा गैस सेट हो गया है, अब मैं लंच की तैयारी कर लेती हूँ। तो आज मैं बनाऊंगी चिकन बिरयानी। तो मैंने ले लिया है बासमती राइस और उसको मैं थोड़ी देर मैं पानी में भीगने के लिए छोड़ दूंगी, इससे जो राइस है ये खिला खिला बनेगा थोड़ा सा। तो मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है, अब ले लिया है प्याज और इसको मैं जो बेरस्ता है ना और जो चिकन में जो प्याज डलेगा मैं एक ही साथ इसको फ्राई कर लूँगी। और बेरस्ता वाला जो प्याज है इसको मैं अलग से उठा लूँगी देखिए। और थोड़ा सा मैं इस तरह से स्प्रेड कर दूँगी ताकि ये थोड़ा सा कुरकुरा बन जाए। और इसके ऊपर मैं दे दूँगी चिकन और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो जून का बहुत दिन से मन है कि माँ चिकन बिरयानी बनाओ, तो इसलिए आज सोच रही हूँ कि आज बना लेती हूँ। तो इसके ऊपर मैंने ले लिया है दो चम्मच नमक और मैं ले लूँगी एक चम्मच कश्मीरी पाउडर और इसके साथ मैं डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच टर्मरिक पाउडर और क्यूमिन पाउडर वो भी मैंने ले लिया है दो चम्मच और इसको अच्छी तरह से मैं पहले मिक्स कर लूँगी।
अब मैं इसको कुछ देर ढकने के लिए, कुक होने के लिए छोड़ दूँगी। और अब मैं राइस का प्रिपरेशन कर लेती हूँ। तो मैंने ले लिया है पानी और उसके अंदर मैं ले लूँगी दो चम्मच सॉल्ट। और ये देखिए, ये जो गरम मसाला है, ये जो भी गरम मसाला है ना, ये बिरयानी का गरम मसाला है। ये जो ब्लैक पेपर है, इलायची है, लौंग है और ये एक साथ पूरा आता है, तो इसको मैंने एक साथ दे दिया है। और ये पानी में देती हूँ तो इसका जो एरोमा है ना, ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है बिरयानी में। और इसको मैं थोड़ी देर उबालने के लिए छोड़ दूँगी। तो उबाल आ गया है। अब मैं जो राइस को मैं भिगो के रखी थी ना, इसका जो पानी है, इसको भी पानी मैंने ड्रेन कर लिया है, अच्छी तरह से धो लिया है। अब राइस को मैं पानी में दे दूँगी और बस जितना देर तक कुक होना होगा मैं इसको कुक कर लूँगी। और ओवर कुक नहीं करना है, करीबन 90 परसेंट तक मैं इसको कुक कर लूँगी और एंड में मैं इसको दम में रखूँगी। तो जो राइस है लग रहा हो गया है। अब मैं जो पानी है इसको मैं ड्रेन कर लेती हूँ। और इधर चिकन भी करीबन हो ही गया है, पानी रिलीज़ हो गया है। और देखिए ये जो आलू और एग है ना, मैंने प्रेशर कुकर में एक विसल देके मैंने इसको कुक कर लिया है और उसके बाद मैंने इसको ऑयल में फ्राई कर लिया है। और इधर राइस भी हो गया है, देखिए जो पानी है मैंने इसको ड्रेन कर दिया है। अब मैं इसके ऊपर करूँगी लेयरिंग और इसके ऊपर मैंने चिकन ले लिया है और इसके ऊपर मैं ले लूँगी केवड़ा वाटर और रोज़ वाटर। तो इससे ना बहुत ही अच्छा एक एसेंस आता है। और इसके ऊपर मैं दे दूँगी बेरस्ता और ये बहुत ही सिंपल वे में मैं बनाऊँगी, ऐसे बहुत ज़्यादा मैं तामझाम में नहीं बनाऊँगी। और एक के बाद सेम उसी तरह से जिस तरह से मैंने लेयरिंग किया है, फिर से मैं राइस दे दूँगी, फिर से चिकन दे दूँगी। और एक के बाद एक मैंने लेयर कर लिया है और ये फाइनल टच है। और फाइनल लेयरिंग में मैं दे दूँगी मीठा आतर, तो इससे ना जो एकदम रियल वाला जो फ्लेवर है ये बिरयानी का आता है। और एंड में मैं दे दूँगी, देखिए रिफाइंड ऑयल में ना मैंने थोड़ा सा ड्राई रेड चिली को थोड़ा सा फ्राई कर लिया था, तो इसके ऊपर मैंने दे दिया है। और बाकी जो बेरस्ता है इसको भी मैंने ऊपर दे दिया है। और एक चम्मच मैं एकदम एंड में मैं दे दूँगी घी और इसके ऊपर मैं दे दूँगी टू लेडल मैं मिल्क। और ये मिल्क थोड़ा सा गर्म है क्योंकि इसका जो कुकिंग प्रोसेस है ये बंद नहीं होना चाहिए क्योंकि बिरयानी गर्म है। इसके बाद मैं करीबन फाइव मिनट मैं दम में रखूँगी। तो मैंने तवा ले लिया है और तवा के ऊपर मैं इसको ढक के फाइव मिनट तक छोड़ दूँगी। तो बस आज का लंच है रेडी, गर्मा गर्म चिकन बिरयानी। तो मैंने इसको सर्व कर दिया है और देखिए ये कितना खिला खिला बना है। हर एक राइस बहुत ज़्यादा खिला खिला बना था और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो इसके साथ मैं ले लूँगी प्याज और बिरयानी के साथ मुझे रॉ प्याज खाने में बहुत अच्छा लगता है। और जो अंडा और जो आलू मैंने फ्राई करके रखा था मैं उसको भी इसके ऊपर दे दूँगी। तो बस आज का लंच है रेडी। तो आज मैंने आपके साथ जो शेयर किया कि आप जो आपका जो गैस है ये आप कैसे क्लीन करें, तो आप ये ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। आशा करती हूँ आपको अच्छा लगा। और मेरा मालपुआ और बिरयानी का रेसिपी कैसा लगा वो भी आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और हाँ, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल नोटिफिकेशंस को क्लिक करना ना भूलिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करती रहूँ नोटिफिकेशंस आते रहे। Bye bye, take care.